दोस्तों, आपने बहुत बार महसूस किया होगा कि आपका दिन बहुत बार खराब जाता है, आपको हर स्थान पर निराशा ही निराशा हासिल होती है, या आपका मन कहीं पर भी नहीं लगे और अचानक से आपको कोई सुंदर फूल दिखाई दे जाए तो आपका मन अचानक से प्रसन्न हो जाता है, आपका चेहरा खुशी से खिल जाता है, क्योंकि फूलों की मनमोहक सुंदरता और खुशबू से किसी का भी मन प्रसन्न हो सकता है। इसीलिए तो भगवान् विष्णु सदैव महालक्ष्मी को अलग-अलग प्रकार के फूल भेंट में देते थे, जिसका उल्लेख Matsyapuran में मिलता है। ऐसा कहा जाता है कि जब माँ लक्ष्मी रूठ जाती थी तब उनको मनाने के लिए श्री हरि विष्णु उनके लिए प्रिय फूल लाया करते थे, जिनसे माँ लक्ष्मी अत्यंत प्रसन्न हो जाया करती थी। यदि आप भी इन फूलों के पौधों को अपने घर में स्थान देते हैं और उन पौधों से प्राप्त फूलों को माँ लक्ष्मी को अर्पित करते हैं तो आपका रूठा हुआ भाग्य भी संवर जाता है। और तो और इन फूलों के पौधों से माँ लक्ष्मी आपके आंगन की तरफ खींची चली आएगी, क्योंकि ये पौधे और इसके फूल माँ लक्ष्मी को अत्यंत प्रिय हैं। वास्तुशास्त्र में कहा गया है कि जिस भी घर में ये पौधे होते हैं उस स्थान पर कभी भी आर्थिक परेशानी उत्पन्न नहीं होती और सदैव धन का आगमन होता रहता है। तो चलिए जान लेते हैं वो कौन-कौन से फूलों के पौधे हैं जिन्हें आपको अपने घर में अवश्य ही लगाना चाहिए। पर इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको ऐसी आध्यात्मिक जानकारी प्राप्त होती रहे। साथ ही वीडियो को एक like अवश्य करें। नंबर एक पे है दोस्तों कमल का फूल। माता लक्ष्मी को कमल के फूल अत्यंत प्रिय हैं, क्योंकि भगवान हरि विष्णु ने सावन के महीने में महादेव को 108 कमल के फूल अर्पित किए थे, जिनसे खुश होकर महादेव ने विष्णु जी को लक्ष्मी और सुदर्शन चक्र दिए थे, जिस कारण से भगवान विष्णु लक्ष्मीपति और सुदर्शन चक्रधारी बन गए। अतः माता लक्ष्मी कमल के फूल पर विराजमान होती हैं। जिस आंगन में कमल के फूल लगे होते हैं और रोज़ माता लक्ष्मी को कमल चढ़ाया जाता है, साथ ही कमल के बीजों की माला से यानी कमल गट्टे की माला से माँ लक्ष्मी का मंत्र जाप किया जाता है, उस घर में कभी धन की कमी महसूस नहीं होती। नंबर दो पे है दोस्तों गुड़हल के फूलों का पौधा। जी हाँ, माँ लक्ष्मी जी को गुड़हल के फूल भी अत्यंत प्रिय होते हैं। अगर किसी लड़की को अच्छे वर की तलाश है तो आप सफ़ेद गुड़हल का पौधा अपने आंगन में अवश्य लगाएं, और यदि आप सुहागिन हैं तो लाल गुड़हल का पौधा अपने आंगन में अवश्य ही लगाएं। इससे आपके वैवाहिक जीवन में एक सुख शांति बनी रहेगी, पति पत्नी के बीच प्रेम का विस्तार होगा, गुड़हल के फूल का पौधा यदि आप अपने आंगन में लगाते हैं तो ये माँ लक्ष्मी को अवश्य ही प्रसन्न करेगा और वे आपकी मनोकामनाएं अवश्य ही पूर्ण करेंगी। नंबर तीन पर दोस्तों सेवंती के फूल, जिसे गुलदाउदी के नाम से भी जाना जाता है। ये फूल सजावट के कार्य में भी काम आते हैं। ये इतने सुंदर होते हैं कि किसी भी स्थान पर माँ की चौकी या जगराता जो होता है उसको इन फूलों से सजाया जाता है। सेवंती के फूल विभिन्न रंगों वाले होते हैं, जैसे सफ़ेद, नारंगी, गुलाबी, पीले और बैंगनी। आप किसी भी रंग के फूल का ये पौधा अपने घर में अवश्य लगाएं। यदि आप शुक्रवार के दिन इसको अपने घर में लगाते हैं तो इसे बहुत ही शुभ माना गया है। सेवंती के फूल माँ लक्ष्मी को अत्यंत प्रिय हैं। ये पौधा जिस स्थान पर होता है वहाँ पर माँ लक्ष्मी स्वयं चल करके आती हैं। नंबर चार पे दोस्तों पीले रंग के फूलों का पौधा। माँ लक्ष्मी को पीला रंग अत्यंत प्रिय है। उन्हें पीले रंग के फूल बहुत ही भाते हैं। यदि आप और आपकी संतान के बीच में किसी बात को लेकर के मनमुटाव चल रहा है या कलेश बना हुआ है तो माँ लक्ष्मी को पीले रंग के फूल अवश्य ही अर्पित करें और अपने घर में पीले रंगों का पौधा दक्षिण दिशा में अवश्य लगाएं। ये उपाय अवश्य ही आपके लिए लाभकारी साबित होगा। नंबर पाँच पे है बेला के सफ़ेद फूल। इसकी एक और जाति है जिसको मोगरा या मोतिया कहते हैं। ये फूल आधी रात को अपनी खुशबू फैलाता है। भगवान भोलेनाथ को भी बेला का सफ़ेद फूल चढ़ाया जाता है। पौराणिक मान्यता है कि महादेव को सफ़ेद फूल चढ़ाने से सुंदर और गुणवान पत्नी मिलती है। ये फूल प्रेम, शांति, सद्भावना और सुंदरता के प्रतीक माने जाते हैं। माँ लक्ष्मी जी को बेला के सफ़ेद फूल अत्यंत ही प्रिय हैं। यदि आप लंबे समय से किसी बड़ी परेशानी में फंसे हुए हैं या आर्थिक संकट बना हुआ है तो सात शुक्रवार माँ लक्ष्मी को बेला के सफ़ेद पुष्पों से बनी हुई माला अवश्य ही भेंट करें। आपकी राहों में आ रही मुश्किलें अवश्य ही दूर भाग जाएंगी। और यदि आप अपने आंगन में बेला का पौधा लगाते हैं तो यह आपकी आर्थिक स्थिति को और भी अधिक मजबूत बनाएगा। आप इसको अपने आंगन में अवश्य ही लगाएं। इन फूलों के अलावा आप तुलसी के पौधे को भी अपने आंगन में जरूर लगाएं। नंबर छः पे है krishankamal का पौधा। krishankamal के फूल कई रंगों के होते हैं, जैसे सफ़ेद, बैंगनी और लाल। Matsyapuran के अनुसार ये फूल माँ लक्ष्मी को अत्यंत प्रिय हैं। वे इस फूल को अपने श्रृंगार में शामिल करती हैं। यदि आप भी अपने जीवन में श्रृंगार रस भरना चाहते हैं तो अपने आंगन में krishankamal के फूल को अवश्य लगाएं। ये फूल दिखने में इतना सुंदर होता है कि आप स्वयं इसको निहारने से रोक नहीं पाएंगे।
एक और मान्यता के अनुसार राधा जी भगवान श्री कृष्ण के लिए ये फूल तोड़ करके लाया करती थी, इस कारण से इसको krishankamal कहा जाता है। नंबर सात पे है पारिजात के फूल। यदि आप माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करना चाहते हैं तो आप पारिजात के फूलों का पौधा अपने घर में अवश्य लगाएं। जिस घर के आंगन में पारिजात के फूलों का पौधा होता है वहाँ पर कभी भी दरिद्रता निवास नहीं करती। विविध प्रकार के माध्यमों से उस घर में माँ लक्ष्मी अवश्य ही प्रवेश करती है। आप यदि चाहते हैं कि आपके घर में हमेशा धन संपदा बनी रहे तो आपको पारिजात के फूलों से भगवान शिव की भी पूजा करनी चाहिए। तो दोस्तों, उम्मीद है आपको ये जानकारी अवश्य ही पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को like करें, कमेंट में जय माँ लक्ष्मी अवश्य लिखें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।